हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत amazing होने वाली है। वीडियो को लाइक कीजिएगा अगर आपको पसंद आती है तो, और चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों आज की वीडियो amazing क्यों होने वाली है, लास्ट वीडियो में मैंने आपको Facebook की कुछ ऐसी सेटिंग्स के बारे में बताया था जो माइट भी आपको पता हो या फिर ना पता हो, जो मैंने ओवरव्यू दिया था। ओके दोस्तों, जिसमें डेटा सेवर के बारे में बताया था, मैंने लैंग्वेज के बारे में बताया था, और आप कितना टाइम Facebook पे अपना यूटिलाइज या फिर वेस्ट करते हैं, और उसमें notification setting, push notification setting, SMS के बारे में सारी डिटेल आपको दी थी। आज मैं आपको बताऊंगा Facebook की कुछ सेटिंग्स और प्राइवेसी शॉर्टकट के बारे में। प्राइवेसी शॉर्टकट में आप ज़्यादा कुछ नहीं दोस्तों, आप यहाँ पे अपने हिसाब से इन चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं। आप इन सब चीज़ों की शॉर्टकट बना सकते हैं प्राइवेसी की, जैसे कि रिव्यू है, view point, privacy setting, privacy setting, इन सब के बारे में आप अपनी प्राइवेसी सेटिंग चेक कर सकते हैं। ओके दोस्तों, अगर Facebook के बारे में आपको जानना है तो वो आप जान सकते हैं। अपनी लोकेशन सेटिंग, लोकेशन सेटिंग को आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं और हिस्ट्री जान सकते हैं अगर आप जानना चाहते हैं तो। ओके दोस्तों, इसके अलावा दोस्तों फेस रिकॉग्निशन, ये क्या चीज़ होती है दोस्तों? फेस रिकॉग्निशन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जैसा कि लिखा हुआ है, do you want to face to be Facebook to be able to recognise your you in photo and video. अब इससे क्या होगा, ये मैंने यस कर रखा है। तो दोस्तों जब भी कोई आपको फ़ोटो डालेगा तो ये आपको ऑटोमेटिक, कोई भी आपको फोटो, कोई भी आपका दोस्त आपकी फ़ोटो डालेगा तो ये रिकॉग्नाइज कर लेगा ये आप हैं। और वहाँ पे एक आइकन शो होता है जहाँ पे नीचे आपका नेम लिखा होता है विशाल अग्रवाल करके, तो ये फेस रिकॉग्नाइजेशन के अंडर आता है। ओके दोस्तों, अब दोस्तों इसके अलावा और भी बहुत सारी सेटिंग है, जैसे कि important manage your profile. Manage your profile में जाके आप मैनेज कर सकते हैं अपनी प्रोफाइल को, नेम वगैरह क्या है, आपका नंबर क्या है, ये सारी डिटेल अबाउट सेक्शन में जो जितनी भी आती हैं इन सब चीज़ों को। ओके दोस्तों, अब दोस्तों इसके अलावा एक चीज़ आती है who can see your post. Okay दोस्तों, तो इस चीज़ को आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। मैनेज कर सकते हैं, आप चाहते हैं फ्रेंड को दिखें या फिर हर किसी को दिखें, तो वो अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं। फ्रेंड को दिखना चाहिए या फिर सर हर किसी को दिखना चाहिए या फिर किसको दिखना चाहिए। ओके दोस्तों, इसके अलावा आप लिमिट कर सकते हैं आपके जो पुराने पोस्ट हैं, जैसे कि हो सकता है माइट भी आप चाहते हो कि फ्यूचर में आपके पुराने पोस्ट कोई ना देखे, तो आप उस चीज़ को लिमिट कर सकते हैं यहाँ से। ये सेटिंग के बारे में बहुत कम लोग बताते हैं, बहुत अच्छी सेटिंग है ये। ओके दोस्तों, कभी-कभी क्या होता है हम फ्यूचर में आगे बढ़ चुके होते हैं लेकिन हमारे पुराने पोस्ट वही रहते हैं, वही पुराने पोस्ट छोटी सोच वाले, यानी कि हम क्योंकि अभी उस टाइम छोटे होते हैं और वो पोस्ट हमें आज की डेट में पसंद नहीं आते, तो उन चीज़ को आप लिमिट कर सकते हैं। ओके दोस्तों, दोस्तों इसके अलावा आप जान सकते हैं who can see the people pages list you follow, किसने आपको फॉलो किया है, आप किसको फॉलो करते हैं, ये सब चीज़ों को आप हाइड करके फ्रेंड से हटा के इसे फ्रेंड एक्सेप्ट जो भी करना चाहते हैं या फिर पब्लिक करना चाहें वो आप कर सकते हैं। ओके दोस्तों, आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट कौन भेज सकता है ये भी आप मैनेज कर सकते हैं। ओके दोस्तों, इन सारी चीज़ों को आप देख सकते हैं। ओके दोस्तों, ईमेल एड्रेस यू प्रोवाइडेड, ये सारी सेटिंग आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा, काफ़ी कुछ है इसमें जानने जैसा। ओके दोस्तों, तो बहुत amazing है, यूज़ करके ज़रूर देखिएगा इसे। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे अगर आपको पासवर्ड चेंज करना है या फिर टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन लगाना है तो वो आप यहाँ पे जाके टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन में जाके यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो काफ़ी अच्छी है। और दोस्तों इसके अलावा एक सेटिंग ऐसी है जिसके बारे में शायद मे भी आपको पता हो। दोस्तों ये सेटिंग ऐसी है जैसे कि कोई आपको Facebook यूज़ करता है और आप चाहते हैं कि आपको तुरंत इसके बारे में नोटिफिकेशन आ जाए, तो ये सेटिंग आती है receive alert about unrecognised alert के बारे में। ओके दोस्तों, अनरिकॉग्नाइज्ड जो भी चीज़ होगी उसके लिए नोटिफिकेशन आएगा, मैसेज आएगा या फिर ईमेल एड्रेस पे आएगा। तो इस तरीके से आप इसे मैनेज कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छी है ये एप्ली सेटिंग, इन्हें आप यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो इन सारी चीज़ों को आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। ओके दोस्तों, इसके अलावा हम आते हैं सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद दोस्तों पर्सनल इन्फॉर्मेशन, पेमेंट से रिलेटेड, पेमेंट से रिलेटेड कुछ लोग ऐड अपने पेड करते हैं, स्पॉन्सर्ड होते हैं, तो वो आप यहाँ पे जाके मैनेज कर सकते हैं। ट्रांसलेशन फॉर पोस्ट आपको चाहिए कि नहीं वो आप यहाँ से जाके मेंटेन कर सकते हैं। ओके दोस्तों, इंग्लिश लैंग्वेज में या फिर लैंग्वेज भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ओके दोस्तों, ऐप्स एंड वेबसाइट, अगर आपकी कोई ऐप वेबसाइट है जो आप कनेक्ट करना चाहते हैं यहाँ से तो आप कनेक्ट कर सकते हैं। ओके दोस्तों, ये चीज़ें आपको यहाँ पे मिलती हैं तो आप यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, प्राइवेसी सेटिंग के बारे में अगर जानना चाहते हैं, प्रोफाइल लॉकिंग के बारे में, प्रोफाइल लॉकिंग का ये फीचर अभी आया है दोस्तों, कुछ लोगों को शायद मे बी ना पता हो। बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं, आप किसी की भी प्रोफाइल में जाते हो तो वो प्रोफाइल लॉक्ड का ऑप्शन शो करते हैं, तो वो ये सेटिंग है प्रोफाइल लॉकिंग वाली, आप इसे लॉक कर सकते हैं। फेस रिकॉग्नाइजेशन एक और बार आपको मिल चुका है, यहाँ पे जाके आप इसे मैनेज कर सकते हैं। ओके दोस्तों, टाइमलाइन और टैगिंग भी ये आप मैनेज कर सकते हैं कि टैगिंग कौन कर रहा है, क्या कर रहा है, किस तरीके से, ये सारी चीज़ें आप मैनेज कर सकते हैं। ओके दोस्तों, एक्सेस योर इन्फॉर्मेशन, इन्फॉर्मेशन के बारे में जानना है या फिर एक्टिविटी लॉग के बारे में जानना है तो ये सारी सेटिंग आपको यहाँ देखने को मिल जाती हैं। ओके दोस्तों, तो काफ़ी कुछ है एक्सप्लोर करने जैसा फेसबुक में, तो आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। मैंने काफ़ी कुछ बताया है, मे बी अगर आपको कोई दिक्कत हुई हो तो हमें बताइएगा, हमने काफ़ी कुछ एक्सप्लोर करके आपको बता दिया है। और बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप एक्सप्लोर खुद कर सकते हैं और बताइएगा हमें कैसी लगी ये वीडियो। अगर ये वीडियो आपको ज़रा सी भी पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।